अब दोस्तों स्टार्ट करते हैं उस डिजाइन को जो मैंने आपको क्लास एट्थ के अंदर दिखाया था। आपको याद होगा कि ये डिजाइन मैंने आपको क्लास एट्थ के अंदर दिखाया था। आइए अब मैं आपको इस डिजाइन को बनाकर दिखाने वाला हूं, क्योंकि दोस्तों ये जो डिजाइन है इसके अंदर मैंने सिर्फ running स्टिच को ही यूज करा है, इसके अंदर मैंने अलग-अलग स्टाइल्स को यूज किया है। तो आइए स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं इस डिजाइन की punching को। और मैं आपसे ये जरूर कहूंगा कि आप इस टाइप का कोई भी डिजाइन बनाइएगा और उस पर यह जरूर लिखिएगा I am a designer, क्योंकि आज की क्लास के बाद आप ऐसे बहुत सारे डिजाइन्स बना पाएंगे और running स्टिच से आप हजारों डिजाइन्स क्रिएट कर पाएंगे। आइए दोस्तों अब मैं आपको वो डिजाइन बनाकर दिखा देता हूं जो मैंने क्लास एट्थ के अंदर इंट्रोडक्शन में आपको दिखाया था। तो आइए सबसे पहले मैं यहाँ पर अपनी वही फाइल खोल लेता हूँ जो मैंने क्लास एट्थ के अंदर बनाई थी। ये देखिए ये मेरी वो फाइल खुल गई है। यहाँ पर मैं इन दो ऑब्जेक्ट्स को पकड़ के साइड कर देता हूँ और बाकी के ऑब्जेक्ट्स को पकड़कर मैंने यहाँ डिलीट मार दिया है। ये देखिए दोस्तों ये जो ऑब्जेक्ट्स हैं ये हमारे ऑफसेट से बने हुए थे। ये देखिए इसको अगर मैं सेलेक्ट करता हूं तो यहाँ आप देख सकते हैं जीरो ऑफसेट आ रहा है। यहाँ पर देखते हैं तो देखिए माइनस वन है, माइनस टू है, फोर है। अगर दोस्तों मैं इन सबको एक साथ पकड़ता हूं तो देखिए ये अनहाईलाइट हो जाता है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि इन ऑब्जेक्ट्स के अंदर हर किसी ऑब्जेक्ट की अपनी एक डिफरेंट प्रॉपर्टी है और बाकी की देखिए सेम प्रॉपर्टीज हैं। इसका मतलब ये है दोस्तों यहाँ पर इन सारे ऑब्जेक्ट्स के अंदर जितने भी यहाँ पर हाईलाइटेड है वो प्रॉपर्टीज तो सेम है और जो पॉइंट यहाँ पर अनहाईलाइटेड है उनके अंदर इन ऑब्जेक्ट्स के अंदर डिफरेंट डिफरेंट है। जैसे इस लाइन के अंदर माइनस वन था, इसके अंदर माइनस टू था, इसके अंदर माइनस फोर था। आइए दोस्तों मैं आपको एक प्रॉपर्टी और सिखा देता हूं यहाँ पर। इसके लिए दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे लेआउट के अंदर आप यहाँ एक ऑप्शन देखेंगे add new object to end. दोस्तों इस प्रॉपर्टी को मैं आपको अपनी थ्रेड सेटिंग की जब मैं आपको क्लास अपलोड करूंगा उसके अंदर सिखाऊंगा। आप अभी फिलहाल ये ध्यान रखिएगा कि जो भी आप डिजाइन बना रहे हैं उसके अंदर ये आपका ऑप्शन ऑन होना चाहिए। तो मैं इसको सबसे पहले ऑन कर देता हूं एंड then मैंने इसको कॉपी किया। ये देखिए ये यहाँ पर कॉपी हो गया है। दोस्तों यहाँ आप देखिए इसको मेरे सेलेक्ट करने से यहाँ पर ऑफसेट अनहाईलाइट हो रखा है। That mean यहाँ पर अलग-अलग ऑफसेट्स डले हुए हैं।
मैं आपको समझाने के लिए फ़िलहाल अभी इन ऑब्जेक्ट्स को डिलीट कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, यहाँ आप देखिए दोस्तों हमारे पास में फोर लेयर्स हैं, one two three four. That mean ये डिज़ाइन हमारा फोर लेयर्स हैं। अगर मैं इस डिज़ाइन को चलाता हूँ तो ये देखिए ये यहाँ पर किस तरीके से चलेगा। पहले ये ऑब्जेक्ट बन रहा है, then centre, then second, then third. ये देखिए दोस्तों यहाँ जिस तरीके से लेयर्स आप देख रहे हैं उसी तरीके से हमारे डिज़ाइन चल रहा है। दोस्तों अगर मैं इस लाइन के बाद इस लाइन को बनाना चाहता हूँ तो देखिए मैं क्या करूँगा, मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया है और इस लेयर को उठाकर मैंने इसके नीचे रख दिया है। ये देखिए सबसे पहले ये लेयर है, देन सेकंड लेयर ये आ गई है। ये दोस्तों देखिए मैं चाहता हूँ ये सबसे लास्ट में बनना चाहिए तो मैंने इसको उठाकर नीचे कर दिया है। माउस का बटन मैंने इस समय दबा रखा है और मैंने इसको नीचे की तरफ ड्रैग कर दिया है। ये देखिए फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ। अगर मैं इसको मशीन पर चलाकर देखता हूँ या अगर मैं इसको सॉफ्टवेयर पर चलाकर देखता हूँ तो देखिए दोस्तों अब ये हमारा डिज़ाइन इस तरीके से बनेगा। डेट मीन अगर आप किसी भी डिज़ाइन को अपने तरीके से चलाना चाहते हैं तो उसका आपको यहाँ पर सीक्वेंस सेट करना पड़ेगा, जिसको कि हम सीक्वेंस मैनेजर बोलते हैं। दोस्तों यहाँ पर ये जो फाइल आप देख रहे हैं ये हमारा सीक्वेंस मैनेजर है, इसीलिए सीक्वेंस मैनेजर हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है अगर हम किसी भी डिज़ाइन को अपने हिसाब से चलाना चाहते हैं। आप एक चीज़ और नोट करिएगा दोस्तों, अगर मैं इस पूरे डिज़ाइन को सेलेक्ट करता हूं तो देखिए ऑफसेट हमारा अनहाईलाइटेड है। अगर मैं इस पोजीशन पे कंट्रोल जे दबा देता हूं तो देखिए यहाँ पर ये सिंगल लेयर हो गई, मतलब डेट मीन सारे ऑब्जेक्ट्स हमारे एक साथ ज्वाइन हो गए हैं। अगर मैं इस डिज़ाइन को चलाकर देखूंगा तो देखिए ये एक ही जगह पर चार बार हमारा घूम जाएगा, क्योंकि हमारे यहाँ पर चार ऑब्जेक्ट्स थे। अब अगर मैं इस डिज़ाइन को कंट्रोल बी कर देता हूँ, डेट मीन ब्रेक अपार्ट कर देता हूँ, तो आप यहाँ देखिए प्लस का निशान बन गया है। ये क्लिक करते ही देखिए ये चारों ऑब्जेक्ट्स हमारे आ गए हैं, ये चारों ऑब्जेक्ट्स एक ही जगह हैं और कंट्रोल जे करने से हमारी ये सारी प्रॉपर्टीज सारे ऑब्जेक्ट्स की एक ही हो गई हैं। तो आप दोस्तों अगर ऑफसेट आपने अगर अपनी डिज़ाइन के अंदर यूज़ किया है तो आप उसके अंदर काफ़ी ध्यान रखिएगा कि कंट्रोल जे की कमांड अगर आपने कर दी तो वहाँ आपको कुछ इशू आ सकता है या आपके डिज़ाइन में प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ अभी मैं फ़िलहाल कंट्रोल जेड कर देता हूँ। ये देखिए ये मैंने अपनी प्रॉपर्टीज़ पे वापस चला गया हूँ जो मेरा ऑब्जेक्ट पहले था, मैंने इसको कॉपी कर दिया है। अब दोस्तों अगर मैं चाहता हूं कि ये लाइंस हमारी उसी जगह होनी चाहिए, या डेट मीन हमारी बेस लाइन जो है, ये देखिए ये हमारी बेस लाइन है चारों ऑब्जेक्ट्स की। अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को पकड़कर यहाँ साइड कर देता हूँ, ये देखिए इस ऑब्जेक्ट्स को मैं पकड़कर थोड़ा सा और आगे कर देता हूँ, इस ऑब्जेक्ट को पकड़कर मैं थोड़ा सा और आगे कर देता हूँ। दोस्तों यहाँ आप देखेंगे ऊपर हमारे पास एक ऑप्शन और होता है जिसको हम बोलते हैं शो फील्ड आउटलाइन, दोस्तों ये भी हमारा काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑप्शन होता है। अगर मैं इस ऑप्शन को ऑन कर देता हूं तो देखिए ये हमारे को बेस लाइन शो करने लगता है। डेट मीन ये हमारे को हर डिज़ाइन की मेन बेस लाइन शो कर रहा है या ये हमारे को शेडो शो कर रहा है। अगर दोस्तों देखिए मैं इस ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करता हूं और मैं इस ऑब्जेक्ट के अंदर कुछ चेंज करना चाहता हूं तो मैं यहां एन दबाकर नोड मोड पे चला जाता हूं। ये मैंने फ़िलहाल क्लिक कर दिया है या मैंने एन दबा दिया है। ये देखिए दोस्तों मेरा वो सर्कल इस जगह पर काफ़ी छोटा बना हुआ था, मेरा सर्कल लगभग इतना बड़ा था। और अगर मैं इसके अंदर चेंज करना चाहता हूं तो देखिए मेरी बेसलाइन कितनी बाहर है। अगर मैं यहाँ पर चेंज करता हूं तो देखिए ये मेरा सर्कल यहाँ पर चेंज हो रहा है। इसको मैं यहाँ रख के दिखा देता हूँ। ये देखिए अगर मैं इसके अंदर और चेंजेस लाता हूँ तो देखिए ये यहाँ पर ऐसे चेंज हो रहा है। तो दोस्तों ये आपको बहुत बार कंफ्यूज कर सकता है, तो इसका भी मैं आपको सॉल्यूशन दे देता हूँ। यहाँ आप इसको सेलेक्ट करिए, इसके ऊपर राइट क्लिक करके आप इसको सार्टन सीरियल के अंदर कन्वर्ट कर दीजिए। तो देखिए ये सार्टन सीरियल में कन्वर्ट हो गया है। देन राइट क्लिक करके मैंने इसको रनिंग में कन्वर्ट कर दिया है। तो देखिए ये हमारी एक नॉर्मल प्रॉपर्टीज आ गई हैं। अब ये हमारा ऑब्जेक्ट अगर मैं यहाँ पर एन भी दबाता हूँ तो देखिए हमारी बेसलाइन उसी जगह पर है जहाँ हमारे स्टिचेस हैं। डैट मीन यहाँ ऑफसेट देखिए ज़ीरो ज़ीरो हो गया है। इसी तरीके से दोस्तों अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को भी इसी जगह सेट करना चाहता हूँ, इसकी बेसलाइन को चेंज करना चाहता हूँ, तो मैं इसको राइट क्लिक करके सर्टेन सीरियल कर देता हूँ। देन मैंने रनिंग कर दिया है। दोस्तों एक चीज़ का आप ध्यान रखिएगा, अगर मैं सारे ऑब्जेक्ट्स को सेलेक्ट कर लेता हूँ देन मैं राइट क्लिक करके अगर सर्टेन सीरियल करना चाहूँ तो मैं नहीं कर सकता हूँ। आपको हर ऑब्जेक्ट को सेपरेटली पकड़ना पड़ेगा, तभी आपका यहाँ पर राइट क्लिक काम करेगा। ये देखिए ये मैंने इसको सेलेक्ट करके रनिंग कर दिया है। अब ये देखिए अगर मैं यहाँ पर इसको अनहाईलाइट कर दूं या हाईलाइट कर दूं तो देखिए इनकी बेसलाइन हमारी चेंज हो गई है। अब देखिए दोस्तों मैंने इसको दोबारा से कॉपी कर दिया है। मैं इन ऑब्जेक्ट्स को सबको चेंज करके रनिंग लाइन के अंदर कन्वर्ट कर देता हूँ प्रॉपरली, जिससे हमारा ऑफसेट ज़ीरो ज़ीरो हो जाए। ये देखिए मैंने सबको सार्टेन सीरियल के अंदर कन्वर्ट करके रनिंग कर दिया है। दोस्तों मैंने अभी सार्टेन सीरियल आपको सिखाया नहीं है, सिर्फ आप इसको इतना ही समझिएगा, जिस दिन मैं आपको सार्टेन सीरियल सिखाऊंगा उस दिन मैं आपको प्रॉपरली इसको सिखा दूंगा। अब अगर मैं इस ऑब्जेक्ट को ज्वाइन करता हूं तो देखिए दोस्तों यहाँ पर इस डिज़ाइन में कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है। और अगर मैं इसको ज्वाइन करता हूं तो देखिए ये सर्कल हमारा सिंगल हो गया, डेट मीन एक ही जगह पर हमारी चारों लाइंस आ गई हैं। आइए अब हम I M A designer वाला डिज़ाइन पंच करते हैं। ये मैंने फाइल खोल ली है, देन रनिंग प्रॉपर्टीज़। अब मैंने इन दोनों ऑब्जेक्ट्स को दोस्तों साइड कर दिया है और मैंने बाकी के ऑब्जेक्ट्स को डिलीट कर दिया है। आइए अब मैं एक सर्कल बना लेता हूं यहाँ पर। तो अब मैंने एफ थ्री सेलेक्ट कर लिया है, देन मैंने एस दबा दिया है। यहाँ मैं एक सर्कल बना लेता हूँ। ये मैंने एक सर्कल बना दिया है।
ये देखिए दोस्तों, ये मेरा एक सर्कल बन गया। इसको मैं थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ। यहाँ मैं ऑटो बॉर्डर में चला जाता हूँ। ये मैंने ऑटो बॉर्डर करके रनिंग को सेलेक्ट कर लिया है इनसाइड एंड मैंने यहाँ पर वन दबाकर ऑटो बॉर्डर बना दिया है। ये देखिए दोस्तों, ये मेरा एक रनिंग लाइन और आ गया है। ये ऑफसेट माइनस वन है। यहाँ मैं इसके अंदर एक ऑटो बॉर्डर और बना देता हूँ। यहाँ मैंने इनसाइड सेलेक्ट कर लिया, रनिंग सेलेक्ट करके देन मैंने माइनस टू कर दिया है। दोस्तों इसके अंदर आपको वो प्रॉब्लम आने वाला है, अगर आप इन सबको ज्वाइन करेंगे जो मैंने अभी आपको सिखाया था, तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप ऑटो बॉर्डर को सेलेक्ट करें तो आप इसके अंदर इस तरीके से ज़रूर कन्वर्ट कर लीजिएगा, सर्टेन सीरियल करके रनिंग में कन्वर्ट कर लीजिएगा, या फिर जब आप ऑटो बॉर्डर यूज़ कर रहे हैं तब आप यहाँ सर्टेन सीरियल सेलेक्ट करके रखिए, देन यहाँ पर वन करके ऑटो बॉर्डर बना लीजिए एंड देन उसको रनिंग में कन्वर्ट कर लीजिए, तो आपको ये प्रॉब्लम कभी भी नहीं आएगी। इसलिए दोस्तों मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा, जब भी आप ऑटो बॉर्डर को यूज़ करें तो आप साटन सीरियल को ज़रूर यूज़ करें। इस स्टिच को दोस्तों मैं आगे सिखाऊंगा जब मैं साटन सीरियल आपको सिखाऊंगा, तो फिलहाल आप इसको इसी तरीके से यूज़ कर लीजिएगा टाइम बीइंग कि अगर आप ऑटो बॉर्डर यूज़ कर रहे हैं तो आपको साटन सीरियल को यूज़ करना है, ये आपको काफ़ी बेनिफिट करेगा। और ये मेरा डिज़ाइन पंच हो गया है। अब मैं इसको रनिंग में कन्वर्ट कर देता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मेरा एक सर्कल पंच हो गया है। अब मैं इसको लेफ़्ट की तरफ कॉपी कर देता हूँ और मैंने इसके अंदर से कुछ लाइंस डिलीट कर दी है। ये देखिए, मैं इस सर्कल को इससे टच कर देता हूँ। देन मैंने इसको अगेन यहाँ पर कॉपी कर दिया है राइट की तरफ। मैंने इन दोनों को सेलेक्ट करके अगेन क्लिक कर, देखिए इसका ये सेंटर में पॉइंट बन गया है जिससे मैं इसको रोटेट कर सकूँ। ये मैंने इसको रोटेट कर दिया है, ये डिज़ाइन मेरा बन गया। देन मैंने इसको कंट्रोल जे कर दिया है। ये देखिए दोस्तों, ये मेरा डिज़ाइन बन गया है। आइए अब मैं आगे के और डिज़ाइन बना देता हूँ। ये मैंने F3 ले लिया है और ये मैंने एक लाइन को यहाँ पर पंच कर दिया है। इसके अंदर मैं एक मोटिव को डाल देता हूँ। ये मैंने स्टाइल को सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ आइए एक अच्छा सा मोटिव यहाँ सेलेक्ट कर लेते हैं और ये मैंने यहाँ पर 29 नंबर को सेलेक्ट कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा एक मोटिव है, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया है। ये देखिए यहाँ पर ये डिज़ाइन कितना खूबसूरत लग रहा है। ये बनने के बाद काफ़ी अच्छा लगता है डिज़ाइन। इसकी मैंने स्टिच लेंथ भी बढ़ा दी है। देन अगेन मैं एक लाइन और यहाँ पर बना देता हूँ। आइए इसके अंदर देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने अभी तक स्टाइल को सेलेक्ट नहीं किया था और इसने ऑटोमेटिकली यहाँ स्टाइल डाल दिया है क्योंकि मैंने एग्जैक्टली इसके बाद इस लाइन को बनाया था। आइए मैं इसका भी स्टाइल चेंज कर देता हूँ।
यहाँ पर एक और यहाँ पर मोटिव सेलेक्ट कर लेते हैं, आइए इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये भी मोटिव हमारा काफ़ी सुंदर लगता है बनने के बाद। लाइन और बना लेता हूँ यहाँ पर। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर जैसे मैं इस लाइन को ख़त्म करता हूँ तो इसने अपने से पहली वाली लाइन की प्रॉपर्टीज़ को उठा लिया है। ये देखिए, इन दोनों के मोटिव सेम है, इन दोनों की स्टाइल सेम है। आइए इसके अंदर मैं एक और मोटिव सेलेक्ट कर लेता हूँ। आइए अब हम एक डबल फ्रेम का स्टाइल सेलेक्ट कर लेते हैं और मैं इस स्टाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों कितना खूबसूरत लग रहा है ये। आइए अब यहाँ पर हम I M A designer लिख लेते हैं। यहाँ मैंने इनपुट पे क्लिक कर दिया है और यहाँ मैंने टाइप कर दिया है I M A designer और टू पॉइंट मेथड से मैंने यहाँ पर इसको बना दिया है। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा डिज़ाइन यहाँ पर बन गया है। मैं इसके अंदर स्टाइल को चेंज कर देता हूँ। यहाँ मैं एक चेन का स्टाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये मैंने यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ मैं स्टिच लेंथ को थोड़ा छोटा कर देता हूँ जिससे हमारा डिज़ाइन साफ नज़र आए। ये देखिए दोस्तों, ये हमारा डिज़ाइन पंच हो गया है। यहाँ मैं इसको सेलेक्ट करके ब्लू कलर कर देता हूँ। यहाँ देखिए दोस्तों, अगर मैं इस डिज़ाइन को मशीन पर चलाऊंगा तो देखिए सबसे पहले हमारा ये ऑब्जेक्ट्स बनेंगे, क्योंकि ये सबसे पहले ऑब्जेक्ट थे। देन फिर मैंने इस ऑब्जेक्ट को बनाया था, देन इस ऑब्जेक्ट को, देन इस ऑब्जेक्ट को, देन इस ऑब्जेक्ट को, देन मैंने इस डिज़ाइनर को बनाया था। दोस्तों डिज़ाइनर भी देखिए यहाँ पर इस जगह से चालू हो रहा है और ये यहाँ पर ख़त्म हो रहा है। तो अगर मैं इसका स्टार्ट एंड पॉइंट चेंज करना चाहता हूँ तो देखिए मैं यहाँ पर इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर स्टार्ट पॉइंट डाल देता हूँ एंड देन मैं इसका एंड पॉइंट यहाँ पर डाल देता हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये जब डिज़ाइन हमारा बनेगा तो ये यहाँ से बनना चालू होगा और ये इस तरीके से बनता हुआ यहाँ पर ख़त्म हो जाएगा। आइए अब मैं और लाइंस को बना देता हूँ। ये मैंने यहाँ पर क्लिक कर दिया, देन एक और क्लिक। आइए दोस्तों, यहाँ पर एक स्टाइल और सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ पर दोस्तों मैं ज़ीरो वन स्टाइल को सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए, ये हमारा एक बॉक्स वाला डिज़ाइन बन गया है। यहाँ मैंने इसकी स्टिच लेंथ को टेन कर दिया है। यहाँ टेन से भी मैं आपको बता देता हूँ ये आप कैसे जज कर सकते हैं। दोस्तों ये जो हमारा स्टिच है, अगर मैं इसको यहाँ से यहाँ तक नापता हूँ तो देखिए यहाँ पर एग्जैक्टली ये टेन आता है। डैट मीन अगर मैं किसी भी पॉइंट से इसको नापूंगा तो देखिए ये एग्जैक्टली टेन आएगा। दोस्तों टेन स्टिच लेंथ जो है यहाँ पर हमारी ज़्यादा नहीं है, क्योंकि ये हमारा स्टाइल इसी तरीके का है। ये देखिए इसके अंदर ये स्टाइल ऑलमोस्ट हाफ हो गया, देन ये आ गया, देन ये आ गया। डेट मीन यहाँ पर हमारी टेन एम एम की लेंथ किसी भी स्टिच पर नहीं है। बस ये एक मोटिव है, इसलिए यहाँ पर टेन अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं होगा। मैं इसका कलर चेंज कर देता हूँ। इस डिज़ाइन को मैंने यहाँ से स्टार्ट करा था तो देखिए यहाँ पर इसका स्टार्ट पॉइंट बन गया है और ये यहाँ यहाँ पर ख़त्म हो रहा है। इसको मैं ऊपर की तरफ कॉपी कर लेता हूँ। यहाँ मैं एक और मोटिव सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ मैंने ज़ीरो सेवन को सेलेक्ट कर लिया है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप देखिए एक लाइन हमारी सेंटर में नज़र आ रही है। ये एक्चुअल में है क्या? अगर हम इस डिज़ाइन को मशीन पर चलाते हैं ये देखिए दोस्तों, ये डिज़ाइन यहाँ ख़त्म हुआ। देन ये एक नीचे अंडरले जा रही है आगे की तरफ एंड देन ये यहाँ से सर्कल बनाना चालू करती है। इसका मतलब ये है दोस्तों, यहाँ पर ये इसने क्लोजेस्ट पॉइंट ले लिया है। अगर मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ तो देखिए मैं यहाँ पर इसका स्टार्ट पॉइंट ये डाल देता हूँ, एंड पॉइंट इस जगह डाल देता हूँ, तो आप देखेंगे वो लाइन हमारी ख़त्म हो गई है। ये देखिए दोस्तों, जो हमारी अंडरले आ रही थी क्लोजेस्ट पॉइंट की वजह से वो ख़त्म हो गई है। यहाँ पर इसको मैं थोड़ा सा नीचे की तरफ शिफ्ट कर देता हूँ। यहाँ मैंने एक और लाइन को कॉपी कर लिया है। मैं यहाँ पर एक और मोटिव सेलेक्ट कर लेता हूँ। आइए दोस्तों, ये 50 नंबर पॉइंट को सेलेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए, ये हमारे यहाँ पर डिज़ाइन बन गया है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर एक चीज़ आप और नोटिस करिएगा, ये डिज़ाइन जैसे ही हमारा फिनिश हुआ, मैं इसको अनहाईलाइट कर देता हूँ शो फील्ड आउटलाइन को, जिससे आपको कंफ्यूजन ना हो। ये देखिए दोस्तों, अगर ये हमारा ऑब्जेक्ट बनता है तो ये इस तरीके से हमारा ऑब्जेक्ट बनता हुआ जाएगा। ये यहाँ पर एंड हो गया है और इसके बाद यहाँ आप देखेंगे जैसे ही ऑब्जेक्ट हमारा फिनिश होता है, यहाँ पे एक लाइन देख सकते हैं। ये एक्चुअली हमारा बहुत लंबा जंप है। अगर मैं इसको ख़त्म करना चाहता हूँ तो मैं इसका स्टार्ट पॉइंट यहाँ पर चेंज कर दूंगा। ये देखिए दोस्तों, यहाँ मैंने स्टार्ट डाल दिया है एंड देन मैंने एंड कर दिया है। इसका मतलब दोस्तों, अगर ये लाइन हमारी यहाँ से स्टार्ट होती है, यहाँ एंड होती है, तो सेकंड लाइन हमारी ये है, ये लाइन हमारी यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ एंड होनी चाहिए। ये हमारी थर्ड लाइन है तो ये यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ एंड होनी चाहिए, जिससे कम से कम थ्रेड कटिंग आए और कम से कम मशीन को ट्रैवल करने का टाइम लगे, जिससे डिज़ाइन हमारा फटाफट से मशीन पर बने, जिससे आपकी थ्रेड कटिंग भी कम आएगी। ये देखिए दोस्तों, ये मेरा डिज़ाइन बन गया है। अब मैं इस डिज़ाइन को मशीन पर डाल देता हूँ। ये मैंने सेंटर पॉइंट बना दिया है इसका। ये डिज़ाइन मेरा कंप्लीट हो गया है। आइए दोस्तों, अब इस डिज़ाइन को मशीन पर भी चलाकर देख लेते हैं कि ये डिज़ाइन अगर मेरा मशीन पर चलेगा तो ये डिज़ाइन हमारा कैसा बनके आने वाला है।
ये देखिए दोस्तों, ये जो डिज़ाइन है, ये देखिए, ये जो पहला धागा है ये यहाँ पर लॉक हो गया है क्योंकि यहाँ पर हमने फिक्स डाला हुआ था। ये जो डिज़ाइन है दोस्तों, ये सिर्फ रनिंग स्टिच से ही बना हुआ है। ये मशीन ऑटोमेटिकली अपना पाथ डिसाइड कर लेती है कि उसको कैसे क्या। हमने पूरे डिज़ाइन को ज्वाइन किया हुआ था और ये देखिए मशीन ऑटोमेटिकली अपने हिसाब से इस डिज़ाइन को बना रही है। इस डिज़ाइन के अंदर हमने देखिए रिपीट का यूज़ किया हुआ है, इस वजह से ये हर जगह हर लाइन को दो बार बनाएगी। दोस्तों ये डिज़ाइन जो हमारा अभी बन रहा है मशीन पर, ये देखिए, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हमारी मशीन 710 आरपीएम पर चल रही है। यहाँ पर ये 710 की स्पीड का मतलब ये होता है 710 बार निडल पर मिनट यहाँ पर डाउन होगी।
ये देखिए दोस्तों, ये जो जंप लेकर के फिर से इसने जो डिज़ाइन को बनाया है, ये वो डिज़ाइन है जो मैंने अभी आपको डिज़ाइन में बना करके दिखाया है। जो हमने रनिंग के अंदर मोटिव डाला था, ये मोटिव बन रहा है हमारा। इसी तरीके से दोस्तों आप रनिंग लाइन के अंदर कोई भी मोटिव डाल सकते हैं और वो आपका डिज़ाइन यहाँ पर बन के आएगा, मशीन पर बनेगा। देखिए कितनी खूबसूरत एम्ब्रॉयडरी हो रही है ये। ये इस मशीन ने मशीन ने लॉक कर दिया है और ये सेकंड डिज़ाइन जहाँ से चालू हुआ वहाँ पर इसने इसको फिक्स कर दिया है। मतलब जहाँ पर वो ख़त्म हुआ था वहाँ लॉक हुआ और जहाँ ये मोटिव चालू हुआ हमारा यहाँ पर फिक्स हुआ। दोस्तों ये जो डिज़ाइन हमारा है ये पूरा running स्टिच से ही बना हुआ है। मतलब आज की क्लास देखने के बाद आप इस तरीके के डिज़ाइंस को खुद बना पाएंगे और इस तरीके से आप कितने डिज़ाइन आप बना सकेंगे और न्यू न्यू डेवलपमेंट भी कर सकेंगे। और दोस्तों ये देखिए, ये यहाँ पर मशीन ने इसको लॉक कर दिया है और अब ये दूसरा मोटिव चालू होने वाला है। यहाँ पर देखिए मशीन ने कलर चेंज कर दिया है और ये सेकंड थ्रेड यहाँ पर चालू हो गया है। दोस्तों ये जो मशीन है अभी बहुत ही इम्पोर्टेंट वर्ड लिख रही है आपके लिए। ये बनने के बाद आपको लगेगा कि हाँ, yes I am a designer. ये देखिए दोस्तों, मशीन ने यहाँ पर डिज़ाइनर वर्ड को लिख दिया है। ये देखिए, ये डिज़ाइनर यहाँ मशीन ने कितने खूबसूरत लिख दिया है। ये सिर्फ running स्टिच से बना हुआ है। यहाँ हमने चेन मोटिव को यूज़ किया है। सबसे पहले हमने इसको running स्टिच से बनाया, देन हमने उसके अंदर इसको मोटिव को चूज़ किया था, हमने मोटिव को सेलेक्ट किया था और ये देखिए कितना खूबसूरत डिज़ाइन यहाँ पर बना है हमारा। ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, ये मशीन ने लिख दिया है I am a designer. ये वीडियो देखने के बाद दोस्तों आप यही कहेंगे yes I am a designer.
और ये डिज़ाइन हमारे यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैंने तीन रनिंग लाइंस के अंदर अलग-अलग मोटिव डाले हैं और इन तीनों को मैंने एक साथ रख दिया है। ये देखिए कितना खूबसूरत हमारा एक बॉर्डर का डिज़ाइन बन गया है। इस तरीके के बॉर्डर के डिज़ाइंस को हम कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं या डिज़ाइन बना सकते हैं। इस तरीके से आप मोटिव को यूज़ करके कोई भी क्रिएटिविटी दिखा सकते हैं। ये देखिए I am a designer को भी मैंने रनिंग लाइन से बनाया था और यहाँ मैंने एक चेन मोटिव डाल दिया था। ये देखिए ये डिज़ाइन भी हमारा कितना खूबसूरत बन गया है। ये जो डिज़ाइन आप देख रहे हैं, यहाँ इसके अंदर हमने रनिंग के अंदर रिपीट टू डाला था। इस वजह से देखिए हर लाइन के अंदर आप दो थ्रेड देख सकते हैं क्योंकि इसने हर लाइन के अंदर रिपीट लगाया है। ये डिज़ाइन भी मैंने आपको बनाकर दिखाया था। और ये देखिए हर लाइन के अंदर हमने अलग-अलग मोटिव को यूज़ किया है, जिससे आपको ये समझ आ सके कि रनिंग लाइन के अंदर अगर हम कोई भी मोटिव डालते हैं तो उससे हम कोई भी क्रिएटिविटी कर सकते हैं और अपने डिज़ाइन को खूबसूरत बना सकते हैं। दोस्तों ये जो थ्रेड आपको कनेक्टिंग थ्रेड दिख रहा है, यहाँ देखिए यहाँ मशीन ने इसको लॉक किया है और जब ये थ्रेड यहाँ पर जंप लेकर के आया तो यहाँ पर इसने इसको फिक्स किया है। अगर हम इस थ्रेड को खींचकर तोड़ भी देंगे दोस्तों तो ये देखिए ये थ्रेड टूट जाएगा, लेकिन हमारा डिज़ाइन नहीं खुलेगा। ये देखिए इसी तरीके से दोस्तों फिक्स एंड लॉक लगाना बहुत ज़रूरी होता है। ये देखिए दोस्तों ये जो डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो गया है, अब इसके अंदर हम अनवांटेड थ्रेड्स को काट देंगे सीजर से और ये डिज़ाइन हमारा कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों इस पूरे डिज़ाइन के अंदर मैंने इस लाइन के अंदर फिक्स एंड लॉक का यूज़ नहीं किया था। आइए अब मैं वो भी बता देता हूँ आपको कि अगर हम फिक्स एंड लॉक को यूज़ नहीं करेंगे तो उससे क्या प्रॉब्लम आ सकती है। आपको भले ही अभी ये डिज़ाइन ठीक लग रहा हो, लेकिन अगर देखिए मैं इस डिज़ाइन के अंदर थोड़ा सा भी इसको नाखून मारते हैं या हम इसको थोड़ा सा भी ऐसे करेंगे तो ये देखिए ये डिज़ाइन हमारा खुल सकता है। ये देखिए ये डिज़ाइन यहाँ पर खुल गया है। तो दोस्तों आप इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिएगा कि फिक्स एंड लॉक को ज़रूर यूज़ किया जाए, अदरवाइज़ आपके डिज़ाइन के अंदर ये प्रॉब्लम आ सकती है और आपका डिज़ाइन ख़राब हो सकता है या आपके गारमेंट्स के अंदर प्रॉब्लम आ सकती है। ये देखिए ये दोस्तों ये देखिए ये खुल गया है। अगर हम लॉक को प्रॉपरली यूज़ नहीं करेंगे तो आपको ये प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। इसलिए दोस्तों फिक्स एंड लॉक को यूज़ करना ना भूलें और जहां ज़रूरत हो वहां फिक्स एंड लॉक यूज़ करें और जहां उसकी ज़रूरत नहीं है वहां उसको हटाकर आप अपने स्टिचेस को सेव कर सकते हैं।
दोस्तों मैं आशा करता हूं कि क्लास आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और आप इन वीडियोस को शेयर करना ना भूलें। दोस्तों मैं बहुत जल्द आपके लिए एक वीडियो अपलोड करने वाला हूं जिसमें मैं आपको वो सारे थ्रेड्स दिखाने वाला हूं जो इस इंडस्ट्री के अंदर यूज किए जाते हैं कि कौन सा थ्रेड कहां पर यूज करते हैं और उनकी क्या कॉस्ट होती है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।